So hello everyone, how are you all? कैसे हैं आप सभी लोग? आप I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो गाइस Vistas का हमारा चैप्टर चल रहा है, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, On_The Face Of It, और बहुत सारी फिलोसफिकल बातें हो रही है, बहुत सारी दर्शन शास्त्र से संबंधित बातें हो रही है। नज़र और नज़रिया जो है उस पर हमारे जो लैम भाई साहब है वो बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं, और डेरिक, जिन्हें हम डेरी के नाम से जानते हैं, वो भी अपनी तरफ से अपना नज़रिया या अपना जो दर्शन है, जीवन दर्शन है, उसको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। तो दो लोग हैं जो एक बहुत ही काफ़ी मैच्योर पर्सनैलिटी है और एक जो है बिल्कुल वैसी ही पर्सनैलिटी है जैसे टीनेजर में अधिकांश विद्यार्थी अधिकांश बच्चे होते हैं। तो कैसे एक मैच्योर व्यक्ति जो है वो प्रभाव डाल रहा है या प्रभावित कर रहा है उस टीनेजर की लाइफ को, और कैसे एक पॉजिटिविटी, एक सकारात्मकता का जो बीज है उसे बोने का प्रयास कर रहा है कि किसी भी तरह से उस बीज में प्राण आए और धीरे-धीरे वो बढ़ कर के एक विशाल वृक्ष बन जाए। तो इसके लिए काफ़ी अच्छे से कोशिश की जा रही है। कहानी में बेसिकली हम लोगों ने यही देखा है कि डेरी जो है वो एक बंद पड़े हुए या खाली से घर में जाए गार्डन होता है, वहाँ पर ये सोच करके चला जाता है कि कोई नहीं होगा। वहाँ उन्हें मिस्टर लैम मिलते हैं और मिस्टर लैम जो है उनके भी जीवन में एक कमी है कि उनके एक पैर जो है, एक टांग जो है वो टिन की बनी हुई है, नकली टांग है। और इधर देखते हैं हम लोग के डेरिक जो है, डेरी जो है, तो डेरी का भी आधा फेस जला हुआ है, जिसकी वजह से वो भी अपनी लाइफ में प्रॉब्लम फेस कर रहा है। तो इन दोनों की किस तरीके से बातचीत होती है, किस तरीके से इन दोनों के बीच में कम्युनिकेशन होता है, किस तरह का डिस्कशन इनके बीच में चलता है, वो सारी की सारी चीज़ें हम लोगों ने बहुत अच्छे से देखी हैं गाइस। तो चलिए आगे देखते हैं आगे क्या होने वाला है, है ना। तो नेक्स्ट इसमें हमें गाइस देखने को मिलता है, डेरी पूछता है how do you make all that out. Make out का मतलब होता है किसी भी चीज़ पर समझ पैदा करना। तो आप इतनी सारी चीज़ें कैसे समझते हो कि हर सवाल का आपके पास जवाब है, हर परिस्थिति में आप कुछ ना कुछ अजीब सा, कुछ ना कुछ विचित्र सा, जिसके लिए एक वर्ड आ रहा था बार बार, पेक्यूलर, तो बहुत पेक्यूलर सा आपका दृष्टिकोण है, आपकी बातें बहुत पेक्यूलर है, आपको इतना सब कुछ कैसे पता है, आपने इतना सब कुछ अपने जीवन में कैसे समझा। मिस्टर लैम कहते हैं वॉचिंग, लिसनिंग, थिंकिंग। मैं चीज़ों को देखता हूँ, मैं सुनता हूँ और समझता हूँ, सोचता हूँ। तो इस तरीके से देखते हुए, सुनते हुए और सोचते हुए मैं सारी चीज़ों को समझ गया। डेरी कहता है I'd like a place like this, a garden. मुझे इस तरह की जगह पसंद है, एक गार्डन, एक बगीचा। I'd like a house with no curtains, और मुझे भी ऐसा ही घर पसंद आएगा या मुझे भी इस तरह का घर ही पसंद है जिसमें कहीं भी कोई भी पर्दे ना लगे हों।
यानी पर्दों से विहीन, जहां पर कोई पर्दे ना हो, ऐसा घर मुझे भी पसंद है। मिस्टर लैम्ब कहते हैं द गेट्स ऑलवेज ओपन, और इस जगह का दरवाज़ा आपके लिए हमेशा खुला है, आप कभी भी यहाँ आ सकते हैं, अगर आपको ये जगह पसंद है तो आपका हमेशा यहाँ पर स्वागत है। डेरी कहता है बट दिस इजंट माइन, लेकिन ये घर, ये गार्डन जो है, जिस तरह का घर या जिस तरह का गार्डन मुझे पसंद है वो मेरा नहीं है, ये तो आपका है ना, ये तो मिस्टर लैम्ब का है, ये आपका है, ये मेरा नहीं है। मिस्टर लैम्ब कहते हैं everything's your, yours if you want it, what's mine is anybody's. तो सब कुछ तुम्हारा है, सब कुछ यहाँ पे जो भी कुछ है वो सब क्या है, तुम्हारा है। अगर तुम, तुम्हें ये चाहिए, अगर तुम इसे चाहते हो तो व्हाट्स माइन इज एवरीबडीज, जो कुछ मेरा है, चाहे ये घर हो, चाहे ये गार्डन हो, चाहे यहाँ के पेड़ पौधे हो, चाहे यहाँ का एटमॉस्फेयर हो, ये सारी चीज़ें जो मेरी है ये हर व्यक्ति की है। कोई भी व्यक्ति यहाँ पर आ सकता है, आकर के अपना समय अच्छे से बिता सकता है। तो इसलिए तुम ऐसा मत सोचो कि भाई ये जो सब कुछ यहाँ पर है ये तुम्हारा नहीं है, ये तुम्हारा है अगर तुम इसे अपना मानो तो। ठीक है, जैसे कि प्रकृति के बारे में हमने बात की थी, याद है ना, अ, इलेवेंथ क्लास के अंदर जब एलिंग प्लेनेट हम लोग पढ़ रहे थे तो उसमें बात की थी कि हम लोग ऐसा सोचते हैं कि भाई ये प्रकृति हमारी थोड़ी है, हमारा तो केवल हमारा घर जितना है, हमारा प्लॉट जितना है, हमारा खेत जितना है, केवल उतना हिस्सा हमारा है, तो हम वहाँ कोई गंदगी नहीं होने देंगे, हम वहाँ किसी भी तरीके का लैंड डिग्रेडेशन नहीं होने देंगे। लेकिन हमारे घर की या हमारी प्रॉपर्टी की जो गंदगी है उसको दूसरों के घरों में फेंक करके और वहाँ पर सत्यानाश करेंगे, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। रीज़न क्या है, ये पूरी प्रकृति हमारी है, बस हमें इस बात पर बिलीव करना होगा, हमें इस बात को एक्सेप्ट करना होगा कि ये सारी चीज़ें हमारी है, हम एक्सेप्ट नहीं कर रहे। जैसे कि डेरेक जो है वो एक्सेप्ट नहीं कर रहा है कि ये सारी की सारी जगह जो है, गार्डन जो है या कर्टेनलेस जो हाउस है जहाँ पर किसी भी तरह के पर्दे नहीं लगे हुए, वो जगह उसी की है, उसी से बिलोंग करती है। उसे बस उस पर विश्वास करना ज़रूरी है, उसे उस चीज़ को एक्सेप्ट करना ज़रूरी है, क्योंकि वो हर चीज़ को पराया, दूसरा, दूर रहो, इंसानों से दूर रहो, लोगों से दूर रहो, वो इस तरह की सोच के साथ अपना जीवन जी रहा है, इसलिए किसी भी चीज़ को ऐसे एक्सेप्ट करने में उसे समस्या आ रही है। डेरी कहता है so I could come here again, तो क्या मैं यहाँ फिर से आ सकता हूँ? Even if you were out, भले ही तुम यहाँ ना हो, तुम कहीं बाहर गए हो, I could come here, क्या मैं यहाँ आ सकता हूँ? मिस्टर लैम्ब कहते हैं सर्टेनली, निश्चित तौर पर तुम आ सकते हो। You might find others here, हो सकता है कि मैं तुम्हें ना मिलूं लेकिन तुम्हें यहाँ दूसरे लोग मिले, कोई और बैठा हो, अपना टाइम अच्छे से स्पेंड कर रहा हो या फिर गार्डन के अंदर अपना मनोरंजन कर रहा हो। ऑफ कोर्स, निसंदेह, तो तुम जब चाहो आ सकते हो, हो सकता है मैं ना मिलूँ तो कोई और मिल जाएगा। डेरी कहता है ओ अच्छा। मिस्टर लैम्ब कहते हैं well that need not stop you, you need not mind. और अगर तुम्हें यहाँ पर कोई और मिलता भी है, तो मुझे लगता है कि उससे तुम्हें यहाँ आना नहीं रुकना चाहिए। अगर कोई और यहाँ मिल भी जाता है तो क्या फर्क पड़ता है, उससे तुम्हारा यहाँ आना रुकना नहीं चाहिए। You need not mind, यानी कि तुम्हें उस चीज़ का बुरा नहीं मानना चाहिए या तुम्हें उस चीज़ पर ध्यान नहीं देना चाहिए कि यहाँ पे कौन बैठा है कौन नहीं बैठा। अगर कोई और भी तुम्हें यहाँ मिल जाए तो भी तुम्हें यहाँ आना चाहिए, इससे तुम्हें कोई प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। डेरी कहता है आइड स्टॉप देम, अगर मैं आता हूं तो डेरी कहता है कि मैं उन्हें आने से रोक दूंगा। वापस वही पुरानी विचारधारा कि भाई अगर मैं आता हूं वो लोग मुझे देखेंगे तो फिर वो लोग यहाँ आना पसंद नहीं करेंगे, मैं उन्हें यहाँ आने से रोक दूंगा ना चाहते हुए। देड माइंड, क्योंकि वो इस चीज़ का बुरा मानेंगे या उन्हें इस चीज़ से प्रभाव पड़ेगा, फ़र्क पड़ेगा कि मैं यहाँ हूँ, वो परेशान हो जाएंगे मेरे आने से। When they saw me here, जब वो मुझे यहाँ देखेंगे, they look at my face and run, वो मेरे चेहरे को देखेंगे, मेरे फेस को देखेंगे और यहाँ से भाग जाएंगे। तो यहाँ पर डेरी जो है वापस से अपनी पुरानी विचारधारा पे जा रहा है कि भैया वही जो स्टार्टिंग से हम लोग देखते हुए आ रहे हैं, डेरिक का जिस तरीके का नेचर है या जिस तरीके का एटीट्यूड टूवर्ड्स लाइफ है, जीवन या लोगों के प्रति उसका जो नज़रिया है, जो दृष्टिकोण है, वही चीज़ यहाँ पर वो वापस कह रहा है कि अगर मैं यहाँ आता हूँ और मुझे यहाँ कोई और मिला तो मैं तो आता रहूँगा, लेकिन शायद वो आना बंद हो जाएंगे, वो मुझे देखेंगे, मेरे चेहरे को देखेंगे और यहाँ से भाग जाएंगे और शायद कभी लौट कर वापस नहीं आए यहाँ पर। मिस्टर लैम्ब कहते हैं दे माइट, हो सकता है कि ऐस, वो ऐसा करें, हो सकता है कि वो यहाँ से भाग जाएं, हो सकता है कि तुम्हें देख करके कोई यहाँ ना आना चाहे। दे माइट नॉट, लेकिन जितनी संभावना ये है कि वो जैसा तुम कह रहे हो वैसा होगा, उतनी ही संभावना इस बात की भी है कि जैसा तुम कह रहे हो वैसा नहीं होगा। दे माइट नॉट, हो सकता है वो ना भागे, हो सकता है तुम्हारे चेहरे से किसी को कोई फर्क ही ना पड़े, हो सकता है तुम आकर के तुम अपने कोने में बैठे रहो, वो अपने कोने में बैठे रहें, वो जहाँ बैठे हैं बैठे रहेंगे, तुम्हें जो करना है तुम करते रहना, ये भी तो हो सकता है। तो पॉसिबिलिटी तो दोनों तरफ है। देखो भाई, अगर एक ग्लास है और उस ग्लास में आधा पानी भरा है तो नज़रिए की बात है, एक व्यक्ति कहेगा ये ग्लास आधा खाली है, एक व्यक्ति कहेगा ये ग्लास आधा भरा हुआ है। जो कह रहा है खाली है उसकी कैसी मानसिकता है, नकारात्मक। जो कह रहा है आधा भरा हुआ है उसकी कैसी मानसिकता है, सकारात्मक। लेकिन संभावना तो दोनों चीज़ों की है। हो सकता है वो भाग जाए, हो सकता है वो ना भागे, हो सकता है जैसे मैं तुमसे बात कर रहा हूँ वो भी तुमसे बातें करने लग जाए, क्या पता क्या होगा। You had have to take the risk, तुम्हें ये जोखिम उठाना होगा, तुम्हें ये जोखिम उठा के देखना होगा कि क्या कोई भागता भी है वास्तविकता में या नहीं भागता। सो वुड दे, और उसी तरीके से उन्हें भी ये जोखिम उठाना होगा कि जब तुम आओगे तो उन्हें ये जोखिम उठाना पड़ेगा कि अब वो क्या करें, भागें, बैठें, तुमसे बात करें या ना करें। तो सारी चीज़ें फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है। जब दो लोगों के बीच में किसी भी तरह का संवाद होता है, जब दो लोगों के बीच में किसी भी तरह की बातचीत होती है, तो दोनों तय करते हैं कि हम इस बातचीत में इंटरेस्टेड हैं या नहीं हैं।
या हम एक दूसरे से बात करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते। यही बात यहाँ पर मिस्टर लैम्ब समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि भैया तुम्हें लग रहा है कि वो भाग जाएंगे, हो सकता है तुम आओ उन्हें फर्क ही ना पड़े, तो तुम अपनी तरफ से पहले ही सारे रास्ते बंद क्यों करना चाहते हो? तुम सामने वाले व्यक्ति को मौका तो दो कि वो अपना डिसीजन ले सके, कि वो तुमसे डरना भी चाहता है कि नहीं डरना चाहता, वो तुमसे बात करना चाहता है कि नहीं करना चाहता, वो क्या चाहता है, कम से कम एटलीस्ट वो चीज़ तो देख लो। दे वुड, डेरी कहता है नो you would, नहीं तुम ऐसा करोगे। You might have me and lose all your other friends, तुम जो है तुम्हें ज़्यादा नुकसान होगा इस चीज़ से कि तुम्हें ये रिस्क लेना पड़ेगा कि हो सकता है कि मेरे साथ मित्रता करने की वजह से तुम तुम्हारे बाकी के सारे दोस्तों को खो दो कि यार वहाँ पर तो एक जले हुए मुंह वाला लड़का आता है, हम तो नहीं जाएंगे। ऐसा सोच करके अगर तुम्हारे दोस्तों ने आना बंद कर दिया तो तुम्हारे सारे दोस्त खो जाएंगे। Because nobody wants to stay near me, क्योंकि कोई भी मेरे नज़दीक नहीं रहना चाहता। If they can help it, अगर उन वो इसकी सहायता कर सकते हैं, यानी कि वो अपने आप की सहायता कर सकते हैं, वो अपने आप से निर्णय ले सकते हैं, तो उनका प्रथम निर्णय यही होगा कि वो मेरे करीब नहीं आना चाहते या कोई भी मेरे करीब नहीं रहना चाहता। मिस्टर लैम्ब कहते हैं आई हैव नॉट मूव्ड, लेकिन तुम देखो ना कि मैं अभी तक यहाँ से नहीं गया हूँ। तुम तो कहते हो कि मेरे आसपास कोई नहीं आना चाहता, मेरे से कोई बात नहीं करना चाहता, लेकिन मैं तो कहीं नहीं गया, मैं तो यहीं बैठा हूँ। तुम्हारे आने से मैं तो कहीं हिला डुला भी नहीं कि भाई तुम अगर करीब भी हो तो मैं तुमसे कोई दूर सरकने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं तो नहीं मूव कर रहा, मैं तो जहाँ हूँ वहीं हूँ। डेरी कहता है नो, वो कहता है हाँ नहीं, आपने मूव नहीं किया, आप यहाँ से नहीं गए, आप जैसे पहले बैठे थे वैसे ही स्थायी रूप से वहीं बैठे हुए हो, आपके कोई फर्क नहीं पड़ रहा। मिस्टर लैम्ब कहते हैं when I go down the street, जब मैं नीचे सड़क की ओर जाता हूँ, द किड्स शाउट, तो बच्चे चिल्लाते हुए कहते हैं लैमी लैम, लंगड़ा lamb, but they still come into this garden, लेकिन वो वहां मुझे चिढ़ाते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि वो मुझसे दूर भागते हैं या मुझसे घृणा करते हैं या मुझसे नफरत करते हैं और मुझसे दूर रहना चाहते हैं। जो बच्चे मुझे चिढ़ाते हैं, ये जो किड्स हैं ना, जो मुझे लैम्बी लैम कह करके चिढ़ाते हैं, वो चिढ़ाने के बावजूद भी वो यहाँ इस गार्डन में आते हैं, इनटू माई हाउस, मेरे घर में। इट्स अ गेम, ये खेल की तरह है। मतलब बच्चों के लिए मुझे चिढ़ाना केवल मजाक की बात है, उनका आपसी खेल है ये, उसमें ऐसा कुछ नहीं है कि भाई वो मुझे चिढ़ाते हैं तो मुझसे घृणा करते हैं, मुझे लैम्बी लैम कहते हैं तो मुझसे घृणा करते हैं। वो यहाँ आते हैं, मेरे घर में आते हैं, यहाँ पर आकर के अपना एंजॉय करते हैं, ये खेल की तरह है। They are not afraid of me, वो मुझसे नहीं डरते। वाई शुड दे बी, उन्हें मुझसे क्यों डरना चाहिए? Because I am not afraid of them, क्योंकि मैं भी उनसे नहीं डरता। दैट्स Why not? इसीलिए मैं कहता हूं कि ऐसा नहीं होता है कि जैसे तुम सोच रहे हो ना कि कोई व्यक्ति अगर तुम्हें चिढ़ा रहा है, कोई व्यक्ति तुम्हें परेशान कर रहा है, या किसी व्यक्ति की उपस्थिति से तुम्हें परेशानी हो रही है, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि वो तुमसे घृणा करता है। ऐसा भी ज़रूरी नहीं है, हर बार ऐसा नहीं होता। अब भाई एक छोटी सी बात है, हमारे टीचर्स, हमारे घर वाले हमेशा हमें डांटते रहते हैं, नेगिंग करते रहते हैं, हमेशा कुछ ना कुछ रोक टोक लगाते रहते हैं। इसका मतलब ये थोड़ी है कि वो हमसे नफरत करते हैं भाई, या वो चाहते हैं कि आप उन, आप उनके घर से, आप उनके क्लास से, आप उनके स्कूल से हमेशा के लिए चले जाओ कि आप तुम तो, आप तो इतने बुरे हो कि भैया हम तो आपकी शक्ल भी नहीं देखना चाहते, आप जाओ यहाँ से। ऐसा थोड़ी है। अगर वो डांटते हैं या कुछ कहते भी हैं तो इसका मतलब ये कतई नहीं निकाला जा सकता कि वो आपसे घृणा करते हैं। यहाँ पर जो मिस्टर लैम्ब है वो ये कहना चाह रहे हैं। डेरी कहता है did you get your leg blown off in the war? क्या तुम्हारा पैर जो उड़ गया धमाके के साथ, क्या वो वॉर में, किसी युद्ध में उड़ गया था क्या? मिस्टर लैम्ब कहते हैं सर्टेनली, हाँ निश्चित तौर पर। डेरी कहता है how will you climb a ladder and get the crab apples down then? तो तुम कह रहे थे ना, आपने देखा होगा फर्स्ट लेक्चर में हम लोगों ने देखा था कि भाई अभी मैं सीढ़ी लगाऊंगा, ये जो पके हुए हैं, जो जेली बनाने के लिए तैयार हैं, ये वाले फल तोड़ूंगा। तो ये कहता है कि फिर तुम सीढ़ी पर कैसे चढ़ोगे और कैसे तुम वो कच्चे एप्पल जो है क्रैब एप्पल्स उन्हें नीचे लेकर के आओगे तब, क्योंकि तुम्हारा एक पैर तो उड़ गया और तुम कह रहे हो कि मैं सीढ़ी पर चढ़ के उतार लूंगा। मिस्टर लैम्ब कहते हैं ओह अच्छा, there is a lot of things I have learn to do, बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैंने करना सीख लिया है। यानी कि किसी व्यक्ति का अगर पैर चला जाता है किसी, अ, अकस्मात दुर्घटना के अंदर, तो वो जीना थोड़ी छोड़ देता है भाई, वो सामान्य चीज़ें करना नहीं छोड़ता। वो अब उस पैर के बिना उसे कैसे अपना जीवन जीना है या कैसे अपने सामान्य सारे काम करने हैं, वो उन कामों को सीखता है, वो उन कामों को छोड़ नहीं देता है कि भाई चलो आज के बाद ये काम सारे नहीं करेंगे। वो उन कामों को सीखता है and plenty of time of it. और वो कहता है कि मेरे पास ये सीखने के लिए काफ़ी समय था। प्लेंटी का मतलब होता है पर्याप्त समय था मेरे पास, मेरे पास ये सारी चीज़ें सीखने के लिए पर्याप्त समय है। ईयर्स काफ़ी साल। आई टेक इट स्टडी, और मैंने धीरे धीरे और लगातार करते हुए चीज़ों को सीख लिया। आई टेक इट, मैंने इसे प्राप्त किया है स्टडी, यानी कि लगातार करते हुए, धीरे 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 कॉन्टिन्यूटी में करते हुए, इस काम को स्टडीली करते हुए मैंने इसे सीखा है कि कैसे एक पैर के बिना भी सीढ़ी पर चढ़ा जाता है, कैसे बाकी के सारे सामान्य कार्य किए जाते हैं। डेरी कहता है if you fell and broke your neck, अगर तुम गिर गए और तुम्हारी गर्दन टूट गई तो you could lie on the grass, तो तुम इस घास पर पड़े रहोगे एंड डाई, और मर जाओगे। If you were on your own, अगर तुम अकेले ही अपने ही दम पे या अपने ही साहस पे सारा का सारा काम करने का प्रयास करोगे। ये सेंटेंस इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना।
ठीक है। मिस्टर लैम कहते हैं आई कुड, बोले हाँ हो सकता है कि मैं गिर जाऊं, हो सकता है कि मेरी गर्दन टूट जाए, हो सकता है कि भाई मैं यहीं पड़ा पड़ा मर जाऊं, कोई ना आए उस समय में। डेरी कहता है you said I could help you. Derry ने कहा कि तुमने कहा था कि मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूं। तो मिस्टर लैम कहते हैं इफ यू वांट टू, हाँ तुम मेरी मदद कर सकते हो अगर तुम मेरी मदद करना चाहो तो। डेरी कहता है but my mother will want to know where I am, लेकिन मेरी माँ जानना चाहेगी कि मैं कहाँ हूँ। ये शाम का समय हो रहा है, कोई भी बच्चा कैसा भी हो लेकिन शाम का समय थोड़ा अंधेरे वाला समय होने लगता है तो उसको लगता है कि बेहतर है भाई अब घर चलो, समय से घर चले जाना ठीक है। तो मेरी मदर जो है वो जानना चाहेगी कि मैं कहाँ हूँ। मेरा घर यहाँ से इट्स थ्री माइल्स होम, यानी मेरा घर यहाँ से तीन मील की दूरी पर है। अक्रॉस द फील्ड्स, उन खेतों के पार। आई एम फोर्टीन, मैं चौदह साल का हूँ, but they still want to know where I am, लेकिन वो अभी भी जानना चाहते हैं कि मैं कहाँ हूँ। अब आई एम फोर्टीन और बट, इन दोनों से अगर आप इस सेंटेंस को समझो, they still want to know where I am, तो एक बहुत ही विचित्र बात है जो मैं अपनी कक्षा में बार बार कहता हूँ, टीनेजर की स्थिति बहुत खराब है। मतलब मैं जानता हूँ <laughs> कि आप लोगों की लाइफ कैसी है <laughs> और सच में मैं, मेरे मन में सांत्वना है आपके, आपकी लाइफ जैसी है उसके प्रति। बारहवीं क्लास के विद्यार्थी को समझ में नहीं आता है कि कब वो छोटा है और कब वो बड़ा हो चुका है। घर में सिलेंडर उठा के रखना है तब वो बड़ा है, बाजार का कोई काम करके आना है तब वो बड़ा है, घर की साफ सफाई करनी है तब वो बड़ा है। इतना बड़ा हो गया, इतना सा नहीं कर सकता, इतना बड़ा हो गया, अभी तक लक्षण नहीं आए, इतना बड़ा हो गया। लेकिन यही व्यक्ति अगर ये कह दे कि मैं तीन दिन के लिए अपने दोस्तों के साथ कहीं भी घूमने जाना चाहता हूं, तुम अभी इतने बड़े नहीं हुए हो कि अकेले कहीं पर भी घूम के आ जाओ। तो घर वाले और जो बड़े हैं, एल्डर जो है, वो तय करते हैं कि किस पॉइंट पे किस बात पे तो आप बड़े हो चुके हो और किस पॉइंट पे किस बात पे अभी तक आप बच्चे हो, अभी तक आप छोटे हो, आप इतने बड़े नहीं हुए हो। तो यही फोर्टीन ईयर के बच्चे की, चौदह साल के बच्चे की भी यही समस्या है कि उसे ये लगता है कि मैं चौदह साल का हो गया हूँ, मजाक की बात है क्या, इतना बड़ा हूँ मैं, दैट्स माई एज, फोर्टीन ईयर, चौदह साल का हूँ मैं। लेकिन वो अभी भी जानना चाहते हैं कि मैं कहाँ हूँ, यानी अभी भी उन्हें लगता है कि मैं छोटा कोई छः आठ साल का बच्चा हूँ। आप लोगों के मन में भी ऐसी फीलिंग आती होगी कि भाई घर वाले जो है वो हमें बताते हैं कि ये ये पाँच सात पॉइंट है जब तुम बड़े हो, और ये ये पाँच सात पॉइंट है जब वो कहेंगे तुम इतने भी बड़े नहीं हुए, अभी तुम छोटे हो, अभी तुम बच्चे हो, ठीक है, थोड़े बड़े हो जाओ उसके बाद में ये सारे काम करना, राइट। तो यही चीज़ यहाँ पर ये भी कहना चाहता है और मुझे लगता है इससे आप लोग बहुत अच्छे से कनेक्ट कर पाओगे, क्योंकि आप लोग तो इस चीज़ को रोज़ जीते हो, मैं तो अब इतना नहीं जीता इन चीज़ों को। मेरे घर वालों के लिए तो मैं हर तरीके से बड़ा हूँ अब थोड़ा बहुत, लेकिन मेरे फादर अभी भी कभी कभार कह देते हैं कि इतना बड़ा नहीं हुआ अभी। <laughs> माँ बाप के लिए, शिक्षकों के लिए कभी भी जो उनके बच्चे होते हैं या उनके जो शिष्य होते हैं वो कभी भी बड़े नहीं होते, वो हमेशा छोटे ही रहते हैं, क्योंकि वो अपने अनुभव से कह रहे हैं और हमारा अनुभव उनके अनुभव से हमेशा कम रहता है। हमारा एक्सपीरियंस जो है लाइफ का वो हमेशा उनके लाइफ एक्सपीरियंस से कम रहता है, इसलिए उन्हें लगता है कि अभी इतना परिपक्व नहीं है, उतना मेच्योर नहीं है। मिस्टर लैम कहते हैं पीपल वरी, कि हाँ लोग चिंता करते हैं। डेरी कहता है पीपल फस, पीपल जो है वो बात का बतंगड़ बना देते हैं, छोटी-छोटी बातों को बड़ा बना देते हैं। मिस्टर लैम कहते हैं go back and tell them, तो तुम्हें अगर ऐसा लगता है कि लोग छोटी-छोटी बातों का बतंगड़ बना देते हैं तो वापस जाओ और उन्हें ये बात कह दो कि आप लोग जो है छोटी-छोटी बातों का बतंगड़ बनाते हैं। डेरी कहता है इट्स थ्री माइल्स, मेरा घर यहाँ से तीन मील की दूरी पर है, तीन मील, ठीक है। मिस्टर लैम कहता है इट्स अ फाइन इवनिंग, ये शानदार या एक बहुत ही लाजवाब सी शाम है, ये एक अच्छी शाम है। यू हैव गॉट लेग्स, और तुम्हारे तो पैर भी हैं, शाम भी है और पैर भी है, तीन माइल तो चल के जा सकते हो। डेरी कहता है once I got home they never let me come back. Derry कहता है एक बार अगर मैं घर चला गया अभी यहाँ से तो वो मुझे फिर से लौट कर नहीं आने देंगे, यानी कि शाम का समय अभी अगर मैं गया तीन मील तो घंटा डेढ़ घंटा तो जाने में ही लगेगा, फिर तब तक तो शाम और ज़्यादा गहरी हो जाएगी, तो फिर वो वहाँ से मुझे वापस नहीं आने देंगे। मिस्टर लैम कहते हैं once you got home you never let yourself come back. तो मिस्टर लैम कहते हैं कि एक बार तुम अगर घर पहुंच गए तो तुम खुद को ही शायद वापस ना आने दो, हो सकता है तुम खुद ही वापस ना आना चाहो, ये भी तो हो सकता है। तुम्हें ये लग रहा है कि वो तुम्हें वापस नहीं आने देंगे, और ये भी हो सकता है कि तुम एक बार घर पहुंच गए तो भैया तीन मील तुम चल के आए हो, अब तीन मील तुम चल के जाओगे तो हो सकता है तुम खुद ही इतने थक जाओ, या तुम ही डिसीजन ले लोगे छोड़ो यार क्या बेकार जगह थी, नहीं जाना वापस। तो हमेशा दूसरों पर ही क्यों इल्ज़ाम लगाना अपने निर्णयों के लिए। आपने अपने मन में सोच लिया कि भाई ये व्यक्ति मुझे ये जवाब देगा, आपने सामने वाले व्यक्ति को तो मौका ही नहीं दिया कि वो आपको जवाब दे पाए। तो हमेशा ऐसा नहीं होता कि अपना डिसीजन अपने मन से खुद ही सोच लिया, सवाल भी खुद से ही पूछ लिया कि सामने वाले से मैं जाके ऐसा पूछूंगा तो वो ऐसा जवाब देगा। अरे जाके पूछ लो ना भाई, हो सकता है वो वैसा जवाब ना दे, कुछ और जवाब दे दे। कई बार टीचर्स के लिए भी ऐसा एक परसेप्शन बन जाता है, बोले कि सर से क्वेश्चन पूछूंगा ना तो सर डांट देंगे। क्यों डांट देंगे, क्या कारण है, कोई रीजन ही नहीं है डांटने का, जबरदस्ती डांट देंगे, लेकिन खुद के मन में ही सोच लिया। हो सकता है आप जाकर के पूछो, बड़े प्यार से बिठा करके आपको उस क्वेश्चन का आंसर बता दें, ये भी तो हो सकता है। आप सामने वाले व्यक्ति को मौका दो ना कि वो, अ, डिसाइड कर सके कि उसे क्या करना है। आपने अपनी तरफ से क्यों तय कर लिया कि वो क्या करेगा। तो यहाँ पर ये चीज़ कही जा रही है, हो सकता है कि तुम घर जाके खुद ही वापस ना आना चाहो। डेरी कहता है यू डोंट नो, तुम नहीं जानते, you don't know what I could do, मैं क्या कर सकता हूँ। मिस्टर लैम कहता है नो, नहीं मैं नहीं जानता, ओनली यू नो दैट, केवल तुम ये बात जानते हो कि तुम क्या कर सकते हो।
तुम सच कह रहे हो कि मैं नहीं जानता, मुझे क्या पता यार तुम क्या कर सकते हो क्या नहीं कर सकते, तो मैं सच में नहीं जानता। डेरी कहता है if I if I choose, अगर मैं करना चाहूं तो, इतना कहकर रुक जाता है। मिस्टर लैम कहता है इफ़ यू चूज, अगर तुम चुनो तो। I don't know everything boy, मुझे इस दुनिया में सब कुछ नहीं पता है लड़के। I can't tell you what to do, मैं तुम्हें नहीं बता सकता कि तुम्हें क्या करना चाहिए या तुम्हें क्या करना होगा अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए। तो भाई देखो, तुम्हें लग रहा है कि मुझे सब कुछ पता है, है ना, तो मुझे नहीं पता भैया, मैं सब कुछ नहीं जानता तुम्हारे बारे में, मुझे सब कुछ नहीं पता है, मुझे इस दुनिया के बारे में भी सब कुछ नहीं पता है। काफ़ी ऐसी दुनिया का हिस्सा हो सकता है कि जिसे मैंने अभी तक एक्सप्लोर कर लिया हो, लेकिन बहुत सारा, बहुत बड़ा हिस्सा ऐसा भी बचा है जिसे अभी तक मैंने एक्सप्लोर नहीं किया है। तुम्हारे बारे में हो सकता है कुछ बातें मुझे पता हो, लेकिन पचासों या सैकड़ों बातें ऐसी हो सकती है जो मुझे पता नहीं हो। तो मुझे सब कुछ नहीं पता लड़के, बॉय, यानी कि बेटा मुझे सब कुछ नहीं पता। तुम क्या कर सकते हो क्या नहीं कर सकते हो, तुम्हें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, मैं तुम्हें सब कुछ नहीं बता सकता। डेरी कहता है दे टेल मी, दे यानी कि पेरेंट्स के लिए कह रहा है, लेकिन वो लोग मुझे बताते हैं कि मुझे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। मिस्टर लैम कहते हैं do you have to agree, कि चलो ठीक है मान लो वो तुम्हें बताते हैं क्या करना है क्या नहीं करना, क्या तुम्हारी मजबूरी है कि तुम्हें उनकी बात पे सहमत होना पड़ेगा? तुम्हारी मर्जी हो तो सहमत हो, तुम्हारी मर्जी हो तो सहमत ना हो। भाई वो तुम्हें बता रहे हैं, तुम्हारे पेरेंट्स तुम्हें बता रहे हैं क्या करना है क्या नहीं करना है, लेकिन तुम्हारे ऊपर ये मजबूरी तो नहीं है ना कि तुम्हें उनकी हर बात पे सहमत होना पड़ेगा। तो ये भी तो ज़रूरी नहीं है कि भैया तुम उनकी हर बात से सहमत हो, क्या ज़रूरी है कि तुम उनकी हर बात से सहमति जताओ? डेरी कहता है I don't know what I want, मैं नहीं जानता कि मैं क्या चाहता हूँ। I want something no one else has got और एवर विल हैव, मुझे कुछ ऐसा चाहिए जो आज तक किसी को नहीं मिला और कभी किसी को नहीं मिलेगा। मुझे कुछ अपने जीवन में ऐसा चाहिए जो आज तक कभी किसी ने हासिल नहीं किया और कोई कभी भविष्य में भी हासिल नहीं कर पाएगा। समथिंग जस्ट माइन, कुछ ऐसा जो कि सिर्फ मेरा हो। लाइक दिस गार्डन, जैसे कि ये गार्डन हो गया। I don't know what is it, और मुझे नहीं पता कि ये क्या है, मतलब ये किस तरह की सोच है। हालांकि मैं ऐसा चाहता हूँ, हम बहुत सारी चीज़ें अपनी लाइफ में चाहते हैं, लेकिन कई बार हमें खुद को ही नहीं पता होता कि जो हम अपनी चाहत बता रहे हैं वो हमें क्यों चाहिए। बस चाहिए, क्यों चाहिए भाई पता नहीं, वो तो नहीं पता, लेकिन बस मेरी लाइफ ऐसी होनी चाहिए। क्यों होनी चाहिए भैया? आपने ऐसी कौन सी मेहनत कर ली है, आपने ऐसा कौन सा अपना टाइम दे दिया, ऐसा डेडिकेशन दे दिया कि बस मेरे तो इंग्लिश में सौ में से सौ आने चाहिए, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड चाहिए मेरे को तो इंग्लिश में। ठीक है, अच्छी बात है। पढ़ाई कर रहे हो? नहीं।
प्रैक्टिस कर रहे हो? नहीं। रिवीजन कर रहे हो? नहीं। बस सौ में से सौ चाहिए। क्यों? कहाँ के राजा महाराजा हो भाई, प्रिंस हो कहीं के, कि बिना पढ़ाई करे बिना मेहनत करे आपको वो चीज़ मिल जाएगी। तो यहाँ पर यही हो रहा है कि ये कह रहा है कि मुझे कुछ चाहिए, कुछ ऐसा जो आज तक कभी किसी को ना मिला हो और अब आगे भी कभी नहीं मिलेगा, कुछ ऐसा जो सिर्फ मेरा हो, जैसे कि ये गार्डन है लेकिन मुझे नहीं पता कि ऐसा क्यों है कि मुझे ऐसा कुछ चाहिए। You could find out. तो मिस्टर लैम्ब कहते हैं आप इसका पता लगा सकते हैं, अगर आपको नहीं पता तो जान लो, पता लगा लो। डेरी कहता है हाउ, कैसे? तो मिस्टर लैम्ब बहुत अच्छी बात कहते हैं जो मुझे लगता है डेरी के साथ साथ आप लोगों के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वेटिंग, वेट करना भी ज़रूरी है, है ना। टीनेजर्स क्या है, बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में रहते हैं, है ना। मराठी का एक वर्ड है, घाई में रहते हैं। बहुत ज़्यादा जल्दबाजी रहती है कि बस तुरंत फटाफट फटाफट सब कुछ हो जाए लाइफ में, तुरंत सब कुछ सीख लें, तुरंत सब कुछ प्राप्त कर लें। नहीं, रुको, इंतज़ार करो। वक्त के साथ जो चीज़ें होती है ना वो बड़ी लाजवाब होती हैं। वक्त से पहले जो होती हैं, इमेच्योर जो चीज़ें होती है वो भी बेकार है। वक्त निकल जाने के बाद जो डिलेड चीज़ें होती है वो भी बेकार है। लेकिन सही वक्त पर सही चीज़ों को समझ पाना और उन्हें अपने जीवन में ग्रहण कर लेना सबसे अच्छी चीज़ होती है। तो वेट करो। दूसरा वॉच, देखो। तीसरा लिसनिंग, सुनो लोगों को। सुनने से बहुत ज़्यादा ज्ञान प्राप्त होता है, है ना। Listening is a fine art, इसीलिए कहा जाता है। सिटिंग हियर, यहाँ बैठ करके, एंड गोइंग देयर, या कहीं जा करके। I will have to see to the bees, मुझे अब जा करके अपनी बीज को, अपनी मधुमक्खियों को देखना है। यानी कि अब कहीं ना कहीं जो मिस्टर लैम्ब है वो बातचीत को ख़त्म करना चाह रहे हैं कि यार बहुत देर हो गई, चलो ठीक है तुम यहाँ आ जाओ, कहीं चले जाओ, बैठ जाओ, सुन लो, वेट करो, हर चीज़ को अपनी लाइफ में ऑब्जर्व करो। उसके बाद में चीज़ें तुम्हें समझ में आने लगेगी कि तुम्हें क्या चाहिए, क्यों चाहिए, तो तुम उसका कारण भी जान पाओगे। फिर कहता है चलो अब मैं जाकर के अपनी मधुमक्खियों को देख लेता हूँ। डेरी कहता है those other people who come here do they talk to you, ask you things. क्या वो दूसरे जो लोग यहाँ पर आते हैं, क्या वो तुमसे बात करते हैं, क्या तुमसे चीज़ों के लिए पूछते हैं? मिस्टर लैम्ब कहते हैं सम do some don't, कुछ लोग करते हैं कुछ लोग नहीं करते। I ask them, I like to learn, तो कई बार मैं उनसे कुछ चीज़ें पूछता रहता हूँ क्योंकि मुझे सीखना पसंद है। डेरी कहता है I don't believe in them. Derry कहता है मुझे उन लोगों में विश्वास नहीं है। उन लोगों में मतलब जिन लोगों की तुम बात कर रहे हो ना कि कुछ लोग यहाँ पर आते हैं, ये जो मुझसे कुछ बात करते हैं कुछ नहीं करते, तो मुझे लगता है कि कोई सम लोग या सम पीपल है ही नहीं।
मुझे उनमें विश्वास नहीं है। तुम कहते तो हो कि आते हैं लोग, बैठते हैं, सर्दियों के टाइम में आ जाते हैं, आग जला के बैठ जाते हैं, लेकिन मुझे लगता है यहाँ कोई नहीं आता। तुम झूठ बोल रहे हो। I don't think anybody ever comes, मुझे नहीं लगता कि यहाँ कभी भी कोई भी आता है। You are here, तुम यहाँ हो, ऑल बाय योर सेल्फ, पूरे अकेले, एंड मिजरेबल, और बहुत ही दयनीय स्थिति में, and no one would know if you are alive और डेड, और किसी को कभी पता नहीं चलेगा कि तुम जिंदा हो या मर गए। एंड नो बडी केयर्स, और किसी को इस बारे में या इस बात की परवाह नहीं है कि चाहे तुम जीवित हो चाहे तुम नहीं हो। तो यहाँ पर ये पूरा का पूरा एक डिस्ट्रस्ट का इशू है कि मुझे लगता है कि जैसा तुम बता रहे हो ना कि लोग आते हैं, बैठते हैं, कुछ बात करते हैं, कुछ बात नहीं करते, मुझे कुछ पूछना होता है तो मैं लोगों से पूछ लेता हूँ, मुझे सीखना पसंद है, मुझे लगता है ये सब बकवास है, यहाँ कभी कोई नहीं आता, तुम अकेले रहते हो, किसी दिन मर भी गए ना तो अकेले पड़े पड़े आप मर जाओगे, किसी को ना पता चलेगा ना किसी को परवाह है कि तुम जिए के मरे। मिस्टर लैम कहते हैं you think what you please. Please का मतलब यहाँ कृपया या उस अर्थ में नहीं है, प्रसन्न के अर्थ में। तो मिस्टर लैम बहुत नॉर्मल सी बात कहता है, पे कहते हैं कि तुम वो सोचो जिस चीज़ से तुम्हें खुशी मिलती है, मुझे क्या फ़र्क पड़ता है भाई, तुम मत मानो कि लोग आते हैं या नहीं आते। बहुत सारे लोग क्या है, ट्रस्ट दिलाने के लोगों को कोशिश करते हैं, उनका प्रयास आधा जीवन तो लोगों को विश्वास दिलाने में निकल जाता है। ट्रस्ट मी, ट्रस्ट मी, मुझ पर विश्वास करो। क्यों करो, मत करो भाई। मैं अगर ये कहूँ कि मैं अपने स्टूडेंट्स के लिए काम कर रहा हूँ और मैं अपने स्टूडेंट्स को कुछ बेहतर देना चाहता हूँ, जितना उनको ऑलरेडी उनके पास है अवेलेबल, उससे कुछ एक्स्ट्रा उन्हें देने की कोशिश कर रहा हूँ। कोई कहे ऐसे ये सब फालतू बातें हैं तो टीचर्स ऐसे ही बोलते रहते हैं। कोई कहता है भाई मैं तुम पर विश्वास नहीं करता, मत करो, क्या फ़र्क पड़ना उससे। कोई व्यक्ति अगर मेरे विजन में विश्वास नहीं रखता तो मत रखने दो ना, क्या दिक्कत है, उससे कोई परेशानी थोड़ी है। तो यहाँ पर भी यही बात है कि भाई तुम वो सोचो जो तुम्हारे को, जो सोच करके तुम्हें खुशी मिलती है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता उससे कि ठीक है तुम, तुम्हें लगता है या नहीं लगता। क्या वैल्यू है कि तुम्हें क्या लगता है, वैल्यू ये है कि वास्तविकता क्या है और मुझे क्या लगता है, मैं क्या सोचता हूँ अपने जीवन में, ये चीज़ वास्तविक है। डेरी कहता है ऑल राइट then, ठीक है, tell me some of their name, तो मुझे उनमें से कुछ का नाम बताओ। तो वो कहता है व्हाट नेम, क्या नाम बताऊं, कैसे नाम बताऊं, क्या टॉम डिक एंड हैरी, जैसे अपन बोलते हैं कि सुरेश मुकेश महेश कालू, <laughs> ऐसे क्या नाम बताऊं, कोई भी नाम बता दूंगा ऐसे बताना चाहूंगा तो। गेटिंग अप, खड़े होते हुए कहता है I am off down to the bees, मैं जा रहा हूं अपनी बीज की तरफ जहां पर मेरी मधुमक्खियां हैं। डेरी कहता है I think you are daft, मुझे लगता है तुम भोंदू हो, क्रेजी, सनकी या पागल हो। मिस्टर लैम कहते हैं दैट्स अ गुड एक्सक्यूज, ये अच्छा बहाना है। अच्छा बहाना किस चीज के लिए?
तो अच्छा बहाना दो चीज़ों के लिए मैं मोटे-मोटे तौर पर यहाँ सोच सकता हूँ कि एक तो जिस तरीके से ये यहाँ पर खड़ा होकर जा रहा है ना, तो एक अच्छा कारण हो सकता है इसको वापस बैठा करके और बातचीत में लगाने के लिए। एक तो ये कारण हो सकता है, एक तो ये बहाना हो सकता है कि वो ज़बरदस्ती उसको भड़का करके डाफ्ट और, अ, क्रेजी कह करके और वो कोशिश कर रहा है कि वापस बैठ जाए, थोड़ी बातें और कर ले। एक ये इस कारण भी हो सकता है। दूसरा कारण ये हो सकता है कि अब तक तुमने जितनी भी बातें करी है वो सब बकवास है, यानी कि जितनी बातें की गई है उससे जो उसको फिलोसफिकली डिस्टर्ब कर रही है, दार्शनिक तौर पर उसे परेशान कर रही है कि यार इसका जीवन का नज़रिया कितना अलग है और मेरा नज़रिया कितना अलग है, इसका नज़रिया पूरा सकारात्मक है और मेरा नज़रिया पूरा नकारात्मक है। जब भी आप देखना कि किसी टीनेजर की साइकोलॉजी के साथ या फिलोसफी के साथ आप छेड़खानी करने की कोशिश करोगे ना, टीनेजर्स ऐसे होते हैं बड़े प्रोटेक्टिव होते हैं अपनी सोच को लेकर के, अपने नज़रिए को लेकर के बहुत प्रोटेक्टिव होते हैं, बहुत आसानी से और बहुत ईजीली किसी को एंटर नहीं करने देते कि भाई आप उनकी सोच में समझ में जा कर के और कुछ छेड़खानी कर लो, उनके सोचने समझने के तरीके को बदलने की कोशिश करो। बहुत ओवर प्रोटेक्टिव होते हैं टीनेजर्स, उनको पसंद ही नहीं। इसलिए कभी भी किसी भी टीनेजर से ऐसे बात नहीं, आपके अगर कोई छोटे भाई बहन हो ना, उनको कभी भी आदेश देने वाले वे में, ऑर्डर देने वाले वे में बात मत करना। अगर आप बात करोगे ना, वो नहीं सुनेगा, वो तुरंत आपसे दूरी बना लेगा, आपकी बातों से दूरी बना लेगा और आप जो भी कहोगे उसको एक तरह का पर्दा मान लेगा कि हाँ भाई बस ये है, ठीक है, ये आ गया, ये 10-15 मिनट का ज्ञान देगा, आधे घंटे का, इसका ज्ञान सुनना है, ये गया, अपनी लाइफ फ्री, अपनी लाइफ सेट, जैसे अपन जी रहे हैं, जो सोच है, जो विचारधारा है, उसी से जिएंगे। तो ये भी कई बार टीनेजर्स के साथ देखने को मिलता है। तो आपके छोटे भाई बहन हो ना, धमका के डरा के बात मत करो, उनसे बात करो बस बैठ करके, और बता क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, अच्छा इसमें ऐसा क्या है, ऐसा किया, ऐसा क्यों किया, अच्छा ऐसा इसलिए किया, अच्छा ठीक है। मुझे लगता है इसका एक अल्टरनेट ये भी हो सकता है, कल क्लास में क्या किया, झगड़ा कर लिया क्या, क्या हो गया था, क्यों कर लिया झगड़ा, वो ऐसे ऐसे बोल रहा था, अच्छा अच्छा, फिर तूने क्या किया, मारा खींच के दो, जोर से मारा उसको, पीट दिया, पीट दिया, <laughs> अच्छा अच्छा क्यों पीट दिया यार, ऐसा क्यों किया, पीटना नहीं चाहिए था यार, ऐसा क्या है, ऐसे बात करो, क्यों पीट दिया और उसको आप मारने लग जाओ, ये सब हरकतें नहीं करनी होती टीनेजर्स के साथ। प्यार से बोल के यार देख इसका दूसरा अल्टरनेट भी हो सकता था, अपनी टीचर से बात कर लेता, अगली बार देख लियो अगर कभी ऐसा, I hope ऐसा ना हो, लेकिन अगर हो तो मुझे बता दिया अगर यार ऐसी क्या दिक्कत है, कुछ बात होगी तो चल के कर लेंगे स्कूल में, क्या प्रॉब्लम है। थोड़ा सा उसको आप क्या ट्रस्ट दिलाओगे ना कि हाँ I am with you, तो वो आपको अपनी फिलोसफी और साइकोलॉजी में एंट्री करने देगा। जाके डराओगे धमकाओगे तो एंटर नहीं करने देगा, भगा देगा तुरंत। डेरी कहता है what for.
किस चीज़ के लिए, किस चीज़ के लिए एक्सक्यूज है? You don't talk no to you don't talk sense. तो डेरी कहता है कि तुम कोई मतलब की बात नहीं करते या तुम्हारी बातों में कोई सेंस नहीं है। लैम कहता है good excuse not to come back, तो ये एक अच्छा बहाना है फिर से यहाँ ना आने का। And you have got a burn face, और तुम्हारा एक जलावा चेहरा है। And that's, uh, that's other people's excuse, और यही दूसरे लोगों का कारण है। तो देखो, जैसे तुमने मेरी सारी बातों को <clears throat> बकवास कह के ये तय कर लिया या ये बहाना बना लिया कि तुम्हारी सारी बातें बकवास है ताकि मैं दोबारा यहाँ ना आऊँ या मुझे दोबारा यहाँ ना आना पड़े, ठीक है, क्योंकि मैं यहाँ नहीं आना चाहता। वैसे ही सेम दूसरे लोगों के लिए ये कारण बहाने का काम करता है कि तुम्हारा एक जला हुआ चेहरा है। तो दूसरे लोग भी ऐसे ही हैं जैसे तुम हो कि इसका जला हुआ चेहरा है, चलो इससे दूर रहो। तो वैसे ही मेरी बातों को बकवास करके तुम यहाँ से दूर रहना चाहते हो, तो उनमें और तुम में अंतर क्या है? सेम हो। डेरी कहता है यू आर लाइक अदर्स, तुम दूसरे जैसे ही हो। You like to say things like that, तुम्हें ऐसी ही चीजें बोलना पसंद है। If you don't feel sorry for my face you are frightened of it. अगर तुम, तुम्हें अगर बुरा नहीं लगता है मेरे फेस को देख करके, यानी कि तुम्हारे मन में अगर दया का भाव नहीं आता है अगर मेरा चेहरा देख करके, तो तुम, इसका मतलब यह है कि तुम मेरे चेहरे से डरते हो। And if you are not frightened, अगर तुम डरते भी नहीं हो, you think I am ugly as a devil, तो तुम्हें ऐसा लगता है या तुम ऐसा सोचते हो कि मैं बहुत ही बुरा, भद्दा या अगली का सीधा सीधा एक शब्द का मतलब आ जाता है, मैं बहुत ही बदसूरत हूं जैसे कि कोई डेविल हो, शैतान हो। I am a devil, हाँ मैं एक शैतान हूं। डोंट यू, लेकिन क्या तुम नहीं हो? शाउट्स। अब ये कहते कहते वो, यानी कि यहां से जब वो शुरू करता है ना कहना, ये यहां से, तो उसकी आवाज जो है वो धीरे धीरे बढ़ती जाएगी, ठीक है, क्योंकि जब व्यक्ति के पास तर्क नहीं होता ना बात करने के लिए, जब व्यक्ति के पास लॉजिक नहीं होता ना बात करने के लिए, और वो किसी आर्ग्यूमेंट को जीतना चाहता है, तो अपनी आवाज़ ऊंची कर लेता है। अगर किसी के पास वास्तविकता में सही लॉजिक है, सही तर्क है किसी बात को कहने का, तो ऐसी कंडीशन में तो क्या होगा कि वो धीरे बोलते हुए भी अपनी बात को साबित कर देगा। लेकिन जब किसी के पास तर्क नहीं होता, कोई लॉजिकल पॉइंट नहीं होता अपनी बात को प्रूव करने का, तो अपनी आवाज़ बढ़ा लेता है, चिल्लाना शुरू कर देता है। तो ऐसे लोग जो आपके आसपास चिल्लाते हो ना, समझ लेना कि उनकी बातों में दम नहीं है, इसलिए वो अपनी आवाज़ में दम भर रहे हैं। बात में दम होगा तो आवाज़ ऊंची करने की क्या ज़रूरत है। तो यहाँ पर यही हो गया कि तुम अगर मेरे चेहरे के लिए अगर तुम्हें बुरा नहीं लगता है, तुम्हारे मन में दया का भाव नहीं आता है, तो तुम इससे डरते हो। और अगर तुम इससे डरते हो, अगर तुम इससे नहीं डरते तो तुम्हें लगता है कि मैं इतना बदसूरत हूँ जितना कि कोई शैतान होगा। हाँ मैं एक शैतान हूँ, लेकिन क्या तुम नहीं हो? चिल्लाते हुए कहता है। Mister Lamb does not reply, लेकिन मिस्टर लैम्ब जो है उसकी किसी बात का कोई जवाब नहीं देते। He has gone to his bees, वह पहले ही चल के अपनी बीज के पास जा चुके हैं।
डेरी क्वाइटली, डेरी धीरे से, चुपचाप से, no you don't, I like it here, नहीं तुम ऐसे नहीं हो, मुझे यहाँ आना पसंद है। पॉज, एक क्षण के लिए रुकता है। Derry gets up and shouts, Derry फिर खड़ा होता है, खड़ा होकर चिल्लाता है, I am going, मैं जा रहा हूँ, but I will come back, लेकिन मैं वापस आऊंगा। You see, तुम देखना, you wait, तुम मेरा इंतजार करना, you can run, I can run, मैं दौड़ सकता हूँ, मतलब मैं घर जाऊंगा, माँ को बता दूंगा कहाँ हूँ, मम्मी को बता करके मैं वापस आऊंगा, तुम रुकना, तुम मेरा वेट करना, देखना मैं वापस आऊंगा। तो जैसे ही उसने कहा ना कि तुमने बहाना बना लिया, मेरी सारी बातों को बकवास कह के तुमने एक बहाना ढूंढ लिया कि तुम्हें दोबारा यहाँ ना आना पड़े, तो ये बहुत अच्छा एक साइकोलॉजिकल ट्रिक होती है। ये कई लोग जो जानते हैं, साइकोलॉजी समझते हैं, ये टीनेजर्स में बड़ा इस्तेमाल करते हैं। टीनेजर्स की एक छोटी सी आदत, बड़े लोग उन्हें जो करने के लिए कहेंगे वो उससे उल्टा करेंगे। आप किसी छोटे बच्चे को ये कह दो कि भाई मिट्टी नहीं खानी है, वो जाके मिट्टी खाएगा। आप उसे बिठा करके आप ये कह दो कि बेटा दूध पी ले, वो दूध नहीं पिएगा। आप जो कहोगे वो उसका उल्टा करेगा। तो लोग बाग क्या है, उल्टा बोलते हैं <laughs> तो सीधा अपने आप हो जाता है। एक को मैंने देखा था, एक व्यक्ति को, कि उसने, उसके बेटे ने गुस्से गुस्से में, छोटा ही था, पा-, पाँच छः साल का होगा शायद, छः सात साल का, गुस्से में उसके बेटे ने क्या किया, दूध का गिलास उठाया और दूध फेंक दिया कि मेरे, मेरे को दूध नहीं पीना। मेरे सामने की बात है तो इसलिए मेरे को अच्छी तरीके से ध्यान है। उस व्यक्ति ने तुरंत ये डिसाइड कर दिया कि आज के बाद आपको दूध पीने के लिए नहीं दिया जाएगा। तो चार बजे के करीब जो उसको दूध मिला था वो उसने फेंक दिया। रात के समय जो उसे दूध मिलना था वो उसे नहीं दिया गया। बाकी सब लोगों ने दूध पिया, उसे नहीं दिया। तो तुरंत गुस्सा हो गया, मेरा दूध कहाँ है, मुझे दूध क्यों नहीं दिया, मैं भी तो दूध पीऊंगा, मेरे को नींद कैसे आएगी। आपको नहीं मिलेगा दूध। जो व्यक्ति शाम को चार बजे दूध नहीं पीना चाह रहा और इस वजह से उसने दूध का भरा हुआ ग्लास फेंक दिया, वो व्यक्ति शाम को खुद दूध की डिमांड कर रहा है। क्यों? क्योंकि उसके फादर समझदार हैं। <laughs> बोले नहीं मिलेगा दूध, जाओ सोना है सो, नहीं सोना है मत सो, जागना है जागो, नहीं देंगे दूध, नहीं मिलेगा दूध पीने के लिए। तो उल्टा करो, सीधा अपने आप हो जाएगा। तो ये बड़ा एक अच्छा ट्रिक है जिससे कई बार लोग जो हैं अपना काम करवा लेते हैं टीनेजर्स से, है ना। आपको अगर बाजार जाने का शौक है और आप किसी दिन ये कह दो कि क्या मेरी जिम्मेदारी है रोज रोज सब्जी लाने की या फिर बाजार का सामान लेके आने की, ठीक है, आज के बाद आप कोई बाजार का काम करने नहीं जाओगे, आप स्कूल से घर, घर से स्कूल, उसके अलावा कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है, घर में बैठो। आपको बाहर जाने से दिक्कत है, आप घर में बैठो। अगले ही दिन आप ऐसे हो जाओगे, हे भगवान कहाँ जाके सर मारूं, लाओ दो पैसे मैं ले आता हूँ सब्जी। आप यही बोलोगे ना कि भगोनी दे दो, बाहर से दूध ले आऊँ तो नहीं, नहीं बाहर नहीं निकलना बेटा, बैठ जाओ, यहीं बैठो, बाहर क्यों जाना, क्या काम है बाहर, कोई काम नहीं है। तो ऐसा हो जाता है कई बार, तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखना। कभी भी गुस्सा करो ना तो सोच समझ के, गुस्से में बोली हुई बातें बहुत सोच समझ के बोलनी चाहिए। कोई साइकोलॉजिस्ट हुआ ना, थोड़ा साइकोलॉजिकली स्ट्रॉन्ग पर्सन हुआ तो मजे ले लेगा तुम्हारे, <laughs> ध्यान रखना। चलो तो मैं वापस आऊँगा, मैं दौड़ सकता हूँ, मेरे, मेरे कोई टिन का लेग थोड़ी है। I will back, I will be back, मैं वापस आऊँगा। डेरी रन्स ऑफ, डेरी वहाँ से भागकर चला जाता है। साइलेंस, बिल्कुल सन्नाटे में। The sound of the garden, again वापस से गार्डन का साउंड आने लगता है। मिस्टर लैम्प, मिस्टर लैम्प जो है अपने आप से कहते हैं, देयर माय डियर्स, वहाँ मेरे प्रिय, दैट्स यू सी टू, वही चीज़ें हैं जिन्हें तुम देखते हो। आह अरे you know, तुम जानते हो, वी ऑल नो, हम सभी लोग जानते हैं। आई विल कम बैक, मैं वापस आऊँगा। दे नेवर डू, जो भी ऐसा कहकर जाते हैं ना कि मैं वापस आऊँगा, वो कभी वापस नहीं आते। दे नेवर डू, वे ऐसा कभी नहीं करते। दो जबकि नॉट देम, उनके लिए नहीं। Never do they come, never do come back, वे कभी वापस नहीं आते। द गार्डन नॉइसेस फेड, और गार्डन की जो आवाज़ें हैं वो धीरे धीरे मंद पड़ जाती हैं, फेड हो जाती हैं। इस तरीके से अपने मन में बात करते हुए वह बताता है कि कथनी और करनी में बहुत अंतर होता है। कथनी और करनी में बहुत अंतर होता है। जो कहता है वो करे, ज़रूरी नहीं है, कर भी दे, करना चाहे तो कर भी दे, नहीं करना चाहे तो नहीं भी करे। तो कथनी और करनी में बहुत अंतर होता है गाइस, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, नेक्स्ट, दैट्स इट। तो गाइज आई होप आज का लेक्चर आप लोगों ने अच्छे से एंजॉय किया होगा। आज तो हमने काफ़ी सारी बातें करी और बहुत ही प्रैक्टिकल डिस्कशंस आज रहे। तो आज मुझे कोई भी थ्री लर्निंग्स बताइए आज के लेक्चर से रिलेटेड, केवल आज के लेक्चर से रिलेटेड होनी चाहिए, पुरानी कोई भी नहीं होनी चाहिए। कोई भी ऐसी तीन सीखें जो आज के लेक्चर से आपने समझी हो, और ख़ास करके एज अ टीनेजर, एक किशोर अथवा किशोरी के दृष्टिकोण से, किशोर किशोरी मतलब टीनेजर जो आप लोग हैं अभी, तो आप लोगों के हिसाब से आज के लेक्चर में ऐसी तीन चीज़ें कौन सी हैं जो आपको सीखने को मिली और आपको बड़ी फैसिनेटिंग लगी कि सर ये तीन चीज़ें नई हैं, ये तीन चीज़ें पहली बार देखी, पहली बार जानी और इससे पहले इस तरह का कभी भी नहीं सुना। तो गाइस मैं आप लोगों के कमेंट का बेसब्री से इंतज़ार करूंगा। कमेंट बॉक्स में ही लिखना, मैं लिख देता हूं यहाँ पर, केवल कमेंट बॉक्स में।
अभी भी कई सारे स्टूडेंट जो हैं, कई सारे आंसर वो लाइव चैट में देते हैं, तो कमेंट बॉक्स के अंदर हमें ये लिखना है, ना कि लाइव चैट के अंदर। Thank you very much. I will see you soon in my next lecture. Till that, take care of yourself. Bye bye. I will see you soon.